आप देख रहे हैं विराच 24 न्यूज मैं आपके सांथ साक्षी अभी तक शीत लहर शुरू नहीं हुई थी लेकिन गद्दिवस से शीत लहर शुरू हो गई है जिसने ठंड को कई गुना बढ़ा दिया है कार्यालों में अलाव जला कर गर्म रहने का प्रयास करते हुए कर्मचारी ठंड का आलम यह है कि शहरवासी रजाई में दुबुकने को मजबूर है जो बाहर निकले हैं वो ठिटूरते रहे हैं हालतिया है कि सुबह से लेकर शाम तक सड़कों पर आवा गमन आधर रह गया है जिले में एक तरफ जहां ठंड ने प्रकोप शुरू कर दिया है वहीं दूसरी तरफ अस्पताल से लेकर निजी चिकितसालों में मरीजों की लाइन लगी है लोग खासी जुखाम वा बुखार से पीडित होकर आ रहे हैं चिकितसकों की माने तो यह थंड का असर है तथा इसमें लोगों को बाहर कम ही निकलना चाहिए विगद दिन शहर में यह हालत हो गई है कि शाम को पांच बचते ही घनक और अच्छा गया सड़क पर वाहनों की लाइट जल उठी ऐसा लगता है कि शाम के साथ बच गए है मुरैना में दफ्तर हो या सड़क दोनों जगे लोग अपने आपको सर्दी से बचाने का प्रयाश कर रहे हैं दफ्तरों में लोग हीटल लगाए है तो बाहर सड़कों पर लोग अलाव लगा कर गर्म रहने का प्रयाश करते नजर आ रहे हैं सर्व सुविधायोग नेशनल होस्पिटल समान तिराहा रीवा में अब कैंसर का सफल उप्चार और आपरेशन की सुविधा उपलब्थ है हमारे यहां मिल रहा है आयश्मान भारत निरामे योजना का लाब आयश्मान जन आरो के योजना के तहट सभी प्रकार के मेडिकलेम की सुविधा उपलब्थ है हमारे यहां लेजर कैंसर, अस्थी रोग, एंडोस्कोपी, लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोग का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ओप्रेशन अबरीवा के नैशनल हस्पिताल में उपलब्थ है नैशनल हस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेस पतेल के द्वारा उपलब्थ करवाई जा रही हैं सभी सुविधाएं आइसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें मोबाइल नंबर 96912885600 या फिर संपर्क करें 7566831551 पर हमारा पता है नैशनल हस्पितल समानतिराहा रिवा संपर्क करें 07662359974 या फिर संपर्क करें 860028859900 पर